hello student, मैं Sankar Kumar, स्वागत है आप सभी का जादूगर math में। class 9th का आज साइंस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ओरिजिनल question paper है second terminal exam class 9th वाला सब ध्यान से देखिए, अभी आपका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों क्लियर हो जाएगा। ये देखिए question paper आ गया है और ये जो है अस्सी अस्सी मार्क आपको आएगा अगर कंप्लीट कर लेते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम सब्जेक्टिव क्लियर करेंगे, इसके बाद ऑब्जेक्टिव क्लियर करेंगे। चलिए हम चलते हैं सब्जेक्टिव में। सबसे पहले जो है आपका ओरिजिनल पेपर का ही यानी कि सब्जेक्टिव हम सॉल्व किए हैं, तो क्वेश्चन भी हम बोलते जाते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन में यानी भौतिक शास्त्र में आपको पूछेगा त्वरण से आप क्या समझते हैं, तो आपको आंसर देना है किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर त्वरण कहते हैं। इसका मात्रक मीटर प्रति सेकेंड होता है तथा यह एक सदिश राशि है। मेरे डियर स्टूडेंट, बस आपको इतना ही लिखना है। ये ओरिजिनल question paper का यानी हम सॉल्व किए हैं, ये मत समझना, ये भूल भुलैया मत रहना कि ये जो ओरिजिनल question paper का नहीं है, एग्जाम में जाओगे तब पता चलेगा, ठीक है। तो वैसे भी हम यहाँ पे लगातार आप लोगों को तैयारी करवा रहे हैं, बहुत मेहनत लगता है। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आप लोग, ताकि बिहार बोर्ड में भी आपको जो है टेंथ में भी काम आएगा इस चैनल से। क्वेश्चन नंबर दो में पूछेगा वृत्त गति के कोई दो उदाहरण दे, तो आपको आंसर में लिखना है किसी वाहन के पहिए की गति, और दूसरा उदाहरण में लिख दीजिएगा रस्सी के सिरे पर बांधा पत्थर जो समतल वृत्त में गतिमान हो। बस आपको इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट। इसके बाद तीसरा नंबर क्वेश्चन में आपको पूछेगा, कहेगा न्यूटन के गति के द्वितीय नियम को लिखें, तो आपको लिख देना यहाँ पे आंसर लेकर के हम आ गए न्यूटन के गति के द्वितीय नियम के अनुसार किसी वस्तु के रेखीय संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर लगाए गए ब्रह्म बल के अनुक्रमानुपाती होती है एवं संवेग परिवर्तन वस्तु पर लगाए गए बल की दिशा में ही होता है। बस आपको इतना ही लिखना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और कॉपी निकालिए और फटाक से लिखिए। चौथा नंबर क्वेश्चन में आपको पूछेगा बल की परिभाषा गति के किस नियम को मिलती है। यहाँ पे ये चार नंबर आपको जो क्वेश्चन है, आपको टोटल आठ गो क्वेश्चन रहेगा, बनाना है आपको चार ही। कितना क्वेश्चन पूछेगा, आठ क्वेश्चन, वो आपको भी पता है। तो चार नंबर में कहेगा बल की परिभाषा गति के किस नियम में किस नियम से मिलती है, तो आपको आंसर में देना बल की परिभाषा गति के प्रथम नियम से मिलती है। बस आपको ये लिख देना है मेरे डियर स्टूडेंट चौथा नंबर। चलिए अब चलते हैं रसायन शास्त्र में। मैं पूछेगा ग्यारह नंबर में, अब कहिएगा पाँच नंबरा क्वेश्चन और चार नंबरा क्वेश्चन कहाँ लिखा है सर जी, तो आपको वो भी लिखाएंगे। सबसे पहले लास्ट में जो जो भी दीर्घोत्तरीय सवाल बचेगा वो लास्ट में करवा देंगे, पहले लघुत्तरीय कर लेते हैं, ठीक है। तो ग्यारह नंबर में रहेगा पदार्थ की कितनी अवस्थाएं हैं, ठोस को परिभाषित करें। पदार्थ की पांच अवस्थाएं ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा और ठोस।
इसके बाद आइंस्टीन कंडेंसेट है द्रव्य की वह अवस्था जिसका आकार एवं आयतन दोनों निश्चित होते हैं, ऐसे पदार्थ को ठोस कहते हैं। ये आपको बस इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको लिखना है ग्यारह नंबर रसायन शास्त्र में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह में आपको पूछेगा पदार्थ का क्वथनांक किसे कहते हैं, तो ये आपको लिखना है जिस तापमान पर एक द्रव उबलता है उसे सामान्य क्वथनांक कहा जाता है। बस आपको इतना ही लिखना है। इसके बाद जितने भी स्टूडेंट है क्लास नाइन्थ में फटाफट कॉपी में उतारिए और स्क्रीनशॉट चाहे तो आप ले सकते हैं। इसके बाद तेरह नंबर में क्या है, निलंबन के गुणों को लिखें, तो आपको लिखना निलंबन के गुण धर्म निम्नलिखित है, यह एक विषमांगी मिश्रण है। दूसरा में लिखिएगा निलंबन के कणों को आँखों से देखा जा सकता है। तीसरा में लिखिएगा निलंबन के कण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं जिससे उसका जो है मार्ग दृष्टि गोचर हो जाता है। बस आपको इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट। इसके बाद चौदह नंबर में पूछेगा ब्राउनी गति किसे कहते हैं, आपको चार ही क्वेश्चन सॉल्व करना है, तो हम चार ही क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। किसी तरफ के किसी तरफ के अंदर तैरते हुए कणों की टेढ़ी मेढ़ी गति को ब्राउनी गति कहते हैं। बस आपको इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट। अब चलते हैं जीव विज्ञान में। जीव विज्ञान आपका जीव विज्ञान में आपका उन्नीस नंबर में क्वेश्चन पूछेगा। देखिए अब यहाँ पे जो दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन बचा है यानी पाँच नंबर क्वेश्चन बचा है वो जो है आपको लास्ट में हम बता देंगे आपको कैसे मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे उन्नीस नंबर में ये क्वेश्चन आपको पूछेगा, तो उन्नीस नंबर में जो क्वेश्चन पूछेगा वो आपको कहे कोलाइडी विलयन और विलयन में अंतर स्पष्ट करें, तो आपको यहाँ पे अंतर स्पष्ट कर देना, इतना ही आपको लिखना, बस इतना ही लिखना मेरे डियर स्टूडेंट, बस इतना ही लिखना। ऐसे तो कम से कम इसको आठ गो मतलब इसका लिखना है, लेकिन आपको यहाँ पे दो गो इसका लिखिएगा, दो गो इसका लिखिएगा, बस आपको दो ही नंबर मिलेगा। अब यहाँ पे बात आता है एक ही क्वेश्चन सॉल्व हुआ, तो सबसे पहले आपको बता देना चाहते हैं, हम पहले भी पढ़ाए हैं आप लोगों को, इक्कीस नंबर यानी बीस नंबर में आपको पूछेगा कि मिश्रण के अवयवों को अलग करने की विधियों के नाम लिखे एवं ऊर्ध्वापातन विधि, ये आपको किताब में ही आंसर इसका मिल जाएगा। और इक्कीस नंबर में कहेगा जंतु कोशिका और पादप कोशिका में क्या अंतर, ये किताब में आपको मिल जाएगा, जल्दी से जाके देखिए भारतीय भवन का किताब में जीव विज्ञान में। कोशिका की आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को क्यों कहते हैं, ये बाईस नंबर में आपका ये क्वेश्चन रहेगा, आत्महत्या की थैली वाला। तेईस नंबर में रहेगा जीव विज्ञान में कोशिका का सिद्धांत कब और किसने दिया, तो ये फर्स्ट चैप्टर में ही कोशिका का सिद्धांत को किसने और कौन खोज किया, बस आपको यही लिखना है, ये तेईस नंबर में। चौबीस नंबर में लिखिएगा विभज्योतक ऊतक एवं अस्थायी ऊतक में क्या अंतर है, तो ये इसका भी आंसर आपके किताब में ही मिल जाएगा, ठीक है। तो हम चार का चार बता दिए। और पाँच नंबर क्वेश्चन जो आपको जीव विज्ञान में पूछेगा वो आपको उनतीस नंबर में रहेगा, तीस में रहेगा तंत्रिका ऊतक या न्यूरॉन का एक स्वच्छ नामांकित चित्र बनाए, न्यूरॉन का स्वच्छ चित्र बनाने के लिए पूछेगा, वो जो है कंप्लीट कर लीजिए अपने किताब से ही। अब यहाँ पे बात आता है ऑब्जेक्टिव का। ऑब्जेक्टिव का आंसर शीट के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है, आंसर शीट टेलीग्राम पे ही दे देंगे।
जो भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बचा है, लंबा लंबा प्रश्न, वो टेलीग्राम पे पीडीएफ सेंड कर देंगे। टेलीग्राम जल्दी से आप ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का नाम बता देते हैं आपको, जादूगर math सर्च करना है आपको, खुल के आ जाएगा और वहाँ पे पाँच नंबर और आंसर शीट दोनों मिल जाएगा। क्लास नाइन्थ वाला सब जल्दी से जाइए और ज्वाइन कीजिए। Thank you, धन्यवाद।